अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूँ ब्लैक चिकन की रेसिपी। इसको कड़कनाथ भी बोला जाता है और ये खाने में बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। ये हर कहीं पर नहीं पाया जाता। ये जो ब्लैक चिकन है ना, कड़कनाथ मुर्गा, ये सिर्फ इंडिया के जो मध्य प्रदेश है, वहाँ पर जो झाबुआ ज़िला है, आदिवासी क्षेत्र है, वहीं पर इसकी नस्ल पाई जाती है और वहीं से ये पूरी इंडिया में भेजा जाता है। ये बहुत महंगा मिलता है और ये बहुत अच्छा होता है सेहत के लिए। इसकी तासीर गर्म होती है और काफ़ी बीमारियों के लिए फ़ायदेमंद है। तो यहाँ पर मैंने ब्लैक चिकन को धोकर पीस कर लिए हैं। आप देख सकते हैं इसका जो चिकन है वो भी ब्लैक है और इसकी जो हड्डियाँ हैं वो भी ब्लैक हैं। कुकर लिया है मैंने, उसमें सारा चिकन ऐड कर दिया है मैंने और इसका जो पानी है एक्स्ट्रा वो हम सोख लेंगे। चलाते रहेंगे हम इसे। ध्यान रहे कि ये जो हमारा चिकन है वो चेटे नहीं। हम इसको हिलाते रहेंगे और कुछ देर पका लेंगे जब तक इसका जो पानी है वो टूट ना जाए। पानी इसका टूट जाएगा, उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें प्याज ऐड कर दूँगी। प्याज ऐड करने के बाद मैं इसमें थोड़ा सा हल्दी पाउडर भी ऐड कर दूँगी। हल्दी पाउडर यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर दूँगी अब। उसके बाद यहाँ पर मैं इसमें नमक भी ऐड कर दूँगी। उसके बाद यहाँ मैंने लिया है अदरक लहसुन और वो भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैं लूँगी तेज पत्ता और उसको भी मैं दो तीन टुकड़े में तोड़कर इसमें ऐड कर दूँगी। तेज पत्ता भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है। अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। गैस हम बिल्कुल धीमी रखेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे सारे मसाले और कुछ देर भून लेंगे। ये जो ब्लैक चिकन है ये मटन जितना ही टाइम लेगा पकने में, गलने में, तो इसलिए हम इसको कुकर में सीटी लेंगे। अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे और ध्यान रहे कि ये चेटे नहीं। गैस हमारा यहाँ बिल्कुल धीमी रहेगी और हम इसको ऐसे चलाते हुए भून लेंगे। पाँच मिनट तक हम इसको ऐसे ही भून लेंगे और अगर हमको लगे कि ये चेटने लगा है तो हम इसको मिक्स कर लेंगे। अब हम इसको फिर से एक बार मिक्स कर लेंगे और अब हम यहाँ पर पानी इसमें ऐड करेंगे। तो पानी हम इसमें मटन जितना ही ऐड करेंगे क्योंकि ये जो चिकन है बहुत टाइम लेता है गलने में, तो उसी हिसाब से यहाँ पर हम इसमें पानी ऐड कर देंगे।
तो यहाँ पर मैंने इसमें पानी ऐड कर दिया है और अब हम इसको मिक्स कर लेंगे और उसको सीटी लगा लेंगे। मसाला तैयार करेंगे। यहाँ पर मैंने ऑयल गर्म होने के बाद इसमें कुछ खड़े मसाले जैसे बड़ी इलायची, तेज़पत्ता ऐड कर दिया है। उसके बाद यहाँ पर मैंने अदरक लहसुन ऐड करके अब हम इसको मिक्स कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर मैंने इसमें ऐड कर दी है ग्रेवी और उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। लगातार चलाते रहेंगे हम और अगर आपको लगे कि ये जो मसाले हैं वो चिपक रहे हैं तो आप थोड़ा सा पानी इसमें ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लेंगे हम इसको। गैस बिल्कुल धीमी रहेगी हमारी और इसको हम भून लेंगे। यहाँ पर मैंने इसमें धनिया पाउडर ऐड कर दिया है, उसको भी हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और चला लेंगे कुछ देर। उसके बाद यहाँ पर मैंने काली मिर्ची का पाउडर लिया है, उसको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे और कुछ देर चला लेंगे। अब मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर ऐड कर रही हूँ। आप अपने हिसाब से जितना आपको तीखा पसंद है इसमें मिर्ची ऐड कर सकते हैं। थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे और इसको हम मिक्स कर लेंगे। और अब हम यहाँ पर मसाला भून लेंगे। हल्दी मैंने वहाँ पर ऐड कर दिया था, इसलिए मैं यहाँ पर हल्दी ऐड नहीं करूँगी। मसाले को अब हम भून लेंगे, चलाते रहेंगे। और अगर आपको लगे कि हमारे जो मसाले हैं वो चिपक रहे हैं तो हम इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड कर देंगे। धीमी आंच पर ही हम मसाले को भूनेंगे। हल्का सा नमक ऐड कर दिया है मैंने इसमें मसाले के लिए, ताकि मसाले में भी हमारा नमक रहे थोड़ा बहुत। चला लेंगे हम इसको और भून लेंगे। ध्यान रहे कि हमारे कुछ भी मसाले चिपके नहीं। अगर आपको लगता है कि आपके मसाले जो वो चिपक रहे हैं तो आप इसमें थोड़ा थोड़ा सा पानी ऐड करके इसको भून लेना। ब्लैक चिकन हमारा उधर बन रहा है, कुकर में इसकी सीटी आ रही है। जब तक ये जो हमारा ब्लैक चिकन होता है तब तक हमारा उधर मसाला भी हो जाएगा। तो तीन सीटी के बाद हम इसको अब चेक कर लेंगे और आप देख सकते हैं हमारा जो चिकन है वो गल गया है। मसाला भी हमारा भून चुका है। एक बार हम इसको चला लेंगे और उसके बाद यहाँ पर जो हमारा ब्लैक चिकन है वो हम इसमें ऐड कर देंगे। तो अभी हम इसमें सिर्फ पीस ऐड करेंगे, क्योंकि उसके अंदर प्याज भी कटी हुई है तो वो हमको अच्छे से मिक्स करना पड़ेगा। कटी हुई प्याज थी इसलिए हमको अच्छे से मिक्स करके डालना पड़ेगा पानी। चिकन हमने यहाँ सारा ऐड कर दिया। अब हम इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले में। काफ़ी बड़े बड़े पीस है इसलिए थोड़ा दिक्कत भी हो रहा है इसको पलटने में।
पानी जो हमारा था, उसको मैंने अच्छे से फेंटने के बाद इसमें ऐड कर दिया है। पाँच मिनट तक हम मसाले में भूनेंगे चिकन को, उसके बाद ही हमको इसमें पानी ऐड करना है। ध्यान रहे, पानी में हमारे उबाल आ जाएगा और ये जो पानी है वो थोड़ा बहुत जल भी जाएगा। थोड़ी बहुत ही ग्रेवी वाला बनेगा ये हमारा। आप देख सकते हैं यहाँ पर ब्लैक चिकन। थोड़ा हम इसमें पानी में भी भून लेंगे और फिर यहाँ पर धनिया पत्ती डाल देंगे। उसके बाद ये जो हमारा ब्लैक चिकन है बनकर तैयार है। अब हम गैस बंद कर देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आप देख सकते हैं यहाँ हमारा ब्लैक चिकन बनकर तैयार है। बहुत ही अच्छा स्वाद देता है ये। अगर आप कभी इसको बनाओगे तो इसका जो टेस्ट है, आप भी सोचेंगे कि इसमें मटन का भी टेस्ट आता है और चिकन का भी। तो ये दोनों का कॉम्बिनेशन है। इसकी तासीर बहुत गर्म है और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। आपको हमारी ये ब्लैक चिकन या फिर कड़कनाथ मुर्गे की रेसिपी अच्छी लगी है तो आप प्लीज़ कमेंट करना। न्यू है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर देना और लाइक ज़रूर करना।